दोस्तों, Himguard Electronics में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज के जो वीडियो है वो स्पेशल जो उसकी कंसंट्रेशन है वो है FR, जिसे हम flow restrictor भी कहते हैं। अक्सर दोस्तों आपने RO के बारे में सुना होगा, हो सकता है घर में भी आपके लगा हो कि RO का पानी एक तरफ से प्योर निकलता है, दूसरी तरफ से गंदा पानी निकलता है, जिसमें वायरस, बैक्टीरिया, साल्ट, बहुत सारी और इम्प्योरिटीज़ होती है, वो एक साथ से बाहर निकल जाता है और जो प्योर पानी है वो स्टोर होता है। तो उसमें एक अहम रोल, छोटा सा कंपोनेंट अदा करता है जिसका नाम है flow restrictor. Membrane, RO pump, उसके साथ साथ flow restrictor. ये मेम्ब्रेन है दोस्तों। जब दोस्तों इस पे प्रेशर पड़ता है तो यहाँ से प्योर पानी एक तरफ और वेस्ट वाटर एक तरफ से निकलता है। पंप की आउटपुट से हम जोड़ते हैं मेम्ब्रेन को। अब ये काम करता है ये कंपोनेंट जिसे कहते हैं हम flow restrictor. ये अलग-अलग कैपेसिटी का आता है, 300 सीसी, 450 सीसी, 550 सीसी, और इसी वजह से मेम्ब्रेन के अंदर जो बैक प्रेशर क्रिएट होता है जिसको हम RO कहते हैं, रिवर्स ऑस्मोसिस, तो उसी वजह से बैक प्रेशर बढ़ने की वजह से दूसरी तरफ से जो प्योर पानी है वो इस मेम्ब्रेन के थ्रू बाहर निकलता है। अब अगर कुछ दोस्त क्या करते हैं, दो गलतियां करते हैं जो स्पेशली यूज़र हैं, वो क्या करते हैं, या तो जब मेम्ब्रेन चेंज करते हैं उसके साथ साथ कैपेसिटी सेम होती है मेम्ब्रेन की या अलग होती है तो FR check नहीं करते कि वो ब्लॉक हो गया है या नहीं। इससे क्या होता है, RO पंप की लाइफ कम होती है और मेम्ब्रेन की लाइफ भी कम होती है। कुछ साथी क्या करते हैं, अगर FR block हो जाए, मतलब इसमें से पानी ना निकले, दूसरी तरफ से निकलता रहे प्योर पानी, तो वो जल्दी वो मेम्ब्रेन को डैमेज कर देता है। उस केस में कुछ दोस्त FR को साफ़ करके दोबारा लगाने की कोशिश करते हैं और कुछ ऑपोजिट डायरेक्शन में लगा देते हैं। अब ऑपोजिट डायरेक्शन में लगाने से FR से थोड़ा-थोड़ा पानी तो बाहर निकलने लगता है, लेकिन उतना नहीं निकलता है जितना निकलना चाहिए। उसके कारण क्या होता है कि आपकी जो मेम्ब्रेन है वो डैमेज हो जाती है, उसकी TDS जितनी इनपुट पे आती है उसकी हाफ या हाफ के करीब आउटपुट पे आनी शुरू हो जाती है और धीरे-धीरे जितनी इनपुट पे TDS है उतनी ही आउटपुट पे आनी शुरू हो जाती है। तो इन बातों का आप ख्याल रखें। एक तो आपने FR same capacity की जो एक कैलकुलेशन होती है जिस पे मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई है, उसको देखकर आपने FR लगानी है, या फिर जिस कैपेसिटी की मेम्ब्रेन लगी हुई है उसी कैपेसिटी का आप FR लगाओ और पंप की रेटिंग भी, कैपेसिटी भी जरूर चेक करो। ये तीनों का कॉम्बिनेशन होता है, RO पंप, मेम्ब्रेन और FR। इनके ऊपर मैंने कम से कम 20 वीडियोस बनाई हुई है, आप सर्च करें आपको मिल जाएगी। पहले चैनल आप सब्सक्राइब कर लें। Thank you very much.